Hello friends, welcome to exam master channel. और जीवन कौशल पर ये मेरा पार्ट टू है। पार्ट वन आपने अगर इंट्रोडक्टरी नहीं देखा, मैंने जीवन कौशल क्या है वो मैंने इंट्रोडक्शन में बता दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो इस वीडियो के अंत में एक लिंक मिलेगा आपकी स्क्रीन पर, वहाँ पर क्लिक करके आप उसे देख सकते हैं। इसमें मैं बताऊंगा जीवन कौशल की आवश्यकता। ठीक है, जीवन कौशल क्या है इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में डिस्कस कर लिया था। अब मैं आपको इसकी आवश्यकता बताऊंगा कि जीवन कौशलों की आवश्यकता एवं इसका महत्व। ठीक है, तो सबसे पहली जो इसकी आवश्यकता है वो है एक बालक के सर्वांगीण विकास। सबसे बड़ी बात, जो शिक्षा का उद्देश्य क्या है आपको पता होगा, आपने ट्रेनिंग प्राप्त की है, बालक का सर्वांगीण विकास। तो एक बालक के सर्वांगीण विकास के लिए जीवन कौशल आवश्यक है। ठीक है, नंबर वन पॉइंट। पॉइंट्स आप लोग ज़रूर याद रखें, क्योंकि अति लघु उत्तरीय में ऐसे ही पूछेगा कि जीवन कौशल की आवश्यकता बताइए। ठीक है, कोई दो या कोई एक। तो एक बालक के सर्वांगीण विकास के लिए जीवन कौशलों का ज्ञान आवश्यक है, क्योंकि जीवन कौशलों के ज्ञान के अभाव में वह पूर्ण विकास की ओर अग्रसर नहीं हो पाएगा। तो एक बालक के सर्वांगीण विकास के लिए जीवन कौशल बहुत ही महत्वपूर्ण है। फिर दूसरा है सामाजिक गुणों, सामाजिक गुण आप लोग जानते हैं, के विकास के लिए, सामाजिक गुणों के विकास के लिए जीवन कौशल बहुत ही आवश्यक है, क्योंकि जीवन कौशल मर्यादित, आदर्श एवं सामाजिक व्यवहार में उपयोगी सिद्ध होते हैं। तो जब तक सामाजिक गुणों में विकास नहीं होगा तब तक आपका मर्यादित और आदर्श व्यवहार समाज में प्रस्तुत नहीं हो पाएगा। तो दूसरा पॉइंट है सामाजिक गुणों के विकास के लिए। पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक किए बिना प्लीज़ मत जाइएगा आप सब। तीसरा है शैक्षिक समस्या एवं अशैक्षिक समस्याओं के समाधान के लिए। शैक्षिक व अशैक्षिक समस्याओं के समाधान के लिए, समाधान हेतु भी कह सकते हैं इसको। शैक्षिक और अशैक्षिक समस्याएं क्या हैं? एक शिक्षक के लिए शैक्षिक समस्या होती है उसके बालकों का सर्वांगीण विकास में जो कोई बाधा रहती है वो शैक्षिक समस्याएं हैं। और अशैक्षिक समस्याएं वे होती हैं जो समाज में व्याप्त होती हैं, ठीक है, जिनका विद्यालय स्तर पर कोई संबंध नहीं होता लेकिन सामाजिक और राजनीतिक स्तर पर उन समस्याओं का संबंध होता है। तो इस प्रकार की दोनों समस्याओं के लिए जीवन कौशलों की आवश्यकता होती है। ठीक है, तीन पॉइंट हो गए। चौथा पॉइंट जो है आ, क्यों आवश्यकता है, वो है संवेगात्मक स्थिरता। संवेगात्मक स्थिरता ठीक है, एवं मानसिक प्रक्रिया को सरल बनाने के लिए, मानसिक प्रक्रिया को सरल बनाने हेतु। इसमें क्या होगा, ये लिख लीजिएगा, संवेगात्मक स्थिरता एवं मानसिक प्रक्रिया। नोट्स बनाते चलिए, इसके हिसाब से बहुत अच्छी बात होगी आप सबके लिए। इसमें यह होगा कि संवेगात्मक स्थिरता यानी आप अपने संवेगों पर नियंत्रण रख सकें, ठीक है, आपके संवेग भटके ना, आप असामाजिक ना हो पाएँ सामाजिक से। और मानसिक प्रक्रिया को सरल बनाना मतलब हमारे मन में जो तरह तरह के विचार चलते रहते हैं, जो हमारी मन की उलझनें रहती हैं, उनको सुलझाने हेतु जीवन कौशलों की आवश्यकता होती है। और अंतिम पॉइंट है इसकी आवश्यकता में, वो है बालकों में आत्मविश्वास की भावना के विकास के लिए जीवन कौशल, यानी बालकों में आत्मविश्वास की भावना, आत्मविश्वास की भावना के विकास के लिए। तो ये तो हो गया इसका आवश्यकता, ठीक है। अब ये तो आप पांचवा पॉइंट समझ ही गए होंगे, मैंने पांचों पॉइंट डिस्क्राइब कर दिए। बालकों में आत्मविश्वास की भावना मतलब कि उनको अपने ऊपर विश्वास हो सके, इसलिए जीवन कौशल की आवश्यकता होती है। चलिए अब जीवन कौशल शिक्षा की विशेषताएं, ठीक है, आवश्यकता हो गया। अब इसकी विशेषताओं के बारे में बात करते हैं। आज मैंने कहा ना कि आवश्यकता और विशेषताओं की चर्चा करेंगे, तो अब विशेषताओं की अगर हम बात करें तो जीवन कौशल की जो सबसे पहली विशेषता है, पहली की अगर हम बात करें तो वो है बालकों में व्यवहारिक ज्ञान का समावेश। बालकों में व्यवहारिक ज्ञान का समावेश, ठीक है, इसे मैं डिस्क्राइब करता हूँ। इसके अंतर्गत क्या आता है कि बालकों में उन सभी कुशलताओं के बारे में ज्ञान प्रदान आप कर सकें जिसकी आवश्यकता बालक को अपने भावी जीवन में सामान्य रूप से पड़ती रहती है। जैसे उदाहरण के लिए आप देख लें, शीघ्र निर्णय लेने की कुशलता एवं आत्मविश्वास संबंधी कुशलता, ठीक है। तो इसकी जो पहली विशेषता है वो है बालकों में व्यवहारिक ज्ञान के समावेश करती है ये जीवन कौशल। दूसरा है जीवन संबंधी दक्षताओं का समावेश, जीवन संबंधी दक्षताओं का समावेश, ये मैं यहाँ पर इसलिए लिख रहा हूँ, डायरेक्टली मैं चाहूँ तो इसे पहले से लिख करके आपको नोट्स की तरह समझा सकता हूँ, लेकिन पहले से लिखा हुआ आप लोग पढ़ते नहीं हैं ध्यान से। जब मैं आपकी आंख के सामने लिखूँगा तो वो आपके माइंड में फिट हो जाएगा। जैसे एक टीचर आपको पढ़ाते समय ब्लैक बोर्ड पर आपके सामने लिखता है, ठीक है, तो का ये मेरा अपना तरीका है पढ़ाने का, तो आशा करता हूँ। दूसरा पॉइंट है जीवन संबंधी दक्षताओं का समावेश। अब ये क्यों? बालकों को इसके अंतर्गत जीवन में सफल होने एवं प्रत्येक क्षेत्र में सफल होने के साथ समायोजित होने की विशेषता का विकास होता है। तो दूसरी विशेषता है, ये आप लोग नोट्स ज़रूर बनाते जाएं, इसीलिए मैं मेन मेन पॉइंट लिख रहा हूँ और पॉइंट्स को डिस्क्राइब कर रहा हूँ ताकि आप लोग नोट्स बना सकें जीवन कौशल पर, ठीक है। तीसरी इसकी जो आवश्यकता है, बालकों में सकारात्मक एवं आदर्श व्यवहार का विकास। बालकों कॉमन हो गया, सकारात्मक एवं आदर्श व्यवहार का विकास, आदर्श व्यवहार का विकास, ठीक है। ये जूम इन, एक सेकेंड, कैमरा, एक कैमरा सेट करो, हाँ ठीक, फिट है, ओके। तो सकारात्मक एवं आदर्श व्यवहार का विकास, ये क्यों? अनेक अवसरों पर जो छात्र होते हैं प्रत्येक क्रिया एवं व्यवस्था के बारे में नकारात्मक धारणा बना करके कुंठाग्रस्त हो जाते हैं। ये तीसरा पॉइंट मैं डिस्क्राइब कर रहा हूँ, यहाँ मैं लिख दे रहा हूँ, आप लोग ये पॉइंट्स ज़रूर लिख लें। तो नकारात्मक धारणा बना करके जब वो कुंठाग्रस्त हो जाते हैं तो इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि कोई परिस्थिति बालकों को स्वयं को समायोजित करने में बाधा उत्पन्न करती है। इस बाधा से निपटने के लिए छात्रों को सकारात्मक सोच एवं व्यवहार की कुशलता प्रदान की जाती है। तो ये तीसरा पॉइंट था। अब चौथे पॉइंट की अगर हम बात करें, चौथा पॉइंट, आत्मविश्वास से संबंध स्थापित करना। लिखते जाइए आप लोग भी, आत्मविश्वास से संबंध स्थापित करना, ठीक है। इसमें के अंतर्गत आता है कि जीवन कौशलों का आत्म तत्व आत्मविश्वास होता है, जिसके अभाव में कोई बालक कार्य की योग्यता होते हुए भी कार्य को उचित रूप से संपन्न नहीं कर पाता। जीवन कौशल की शिक्षा द्वारा छात्रों में आत्मविश्वास की भावना विकसित करने का प्रयास किया जाता है, जिससे छात्र प्रत्येक कार्य को सफलता एवं प्रभावी रूप में संपन्न कर सके। पांचवा पॉइंट है निष्पक्षता। जी हाँ, जीवन कौशल की जो अगली विशेषता है वो है निष्पक्षता। एक शिक्षक को चिंतन करते समय किसी प्रकार के पूर्वाग्रह को अपने दिमाग में स्थान नहीं देना चाहिए। इसका मतलब ये है, विचार की प्रक्रिया एवं चिंतन की प्रक्रिया को एक शिक्षक को हमेशा पक्षपात से बचना चाहिए और निष्पक्ष रहना चाहिए। तो पांचवा ये है। और अंतिम पॉइंट है इसकी जो है विशेषताओं में छठवां जो आप लिख लीजिए, आधुनिकता की विशेषता का समावेश। आधुनिकता की विशेषता का समावेश। ठीक है, तो आशा करता हूँ आप सबको एकदम क्लियर वीडियो आ रहा होगा। आधुनिकता की विशेषताओं का समावेश। आधुनिकता का आशय उन परिस्थितियों एवं व्यवस्थाओं से होता है जो कि वर्तमान समय में हमारे समक्ष होती हैं। अतः शिक्षक को सदैव अपने विचारों के प्रस्तुतिकरण एवं चिंतन में आधुनिकता का भी समावेश करना चाहिए। तो टोटल ये मैंने आज आपको जीवन कौशल की आवश्यकता और इसकी विशेषताएं बता दी हैं। अगले उसमें मैं बात करूंगा जीवन कौशल व्यावसायिक आचरण एवं नीति की। ठीक है, ये इसका इंट्रोडक्शन और दूसरा पार्ट था। आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, thank you दोस्तों।